जरा जोर से एक बार सिर्शा की जनता का उत्सा पता लगना चाहिए भारत मदा की भारत मदा की आज हमारे बीच में देश के ग्रह मंत्री जिनको मैं बहुत दिड़ संकल्प के हमारे नेत्रितों देने वाले देशा सरदार पटेल जी नेदर मोदी जी उनके हिसाब से इनको भी लोपुरुष कहना कहीं उचिती होगा क्योंकि जिस प्रकार के निरने आपके नेत्रत में नेंदर मोदी जी के नेत्रत में देश के अंदर हुए ये देश कायल है इस नेत्रतों की हमारे बीच में हमारे परभारी तिरुपरा के पूर मुक्य मंत्री शिरी विपलावदेव जी केंदर सरकार में वाटर इसोर्सिस मंत्री शिरी गजंदर शिखावत जी हरियाना प्रदेश के अमारे अध्यक्ष भार्ति जंता पार्टी शिरी ओम परकाश धनकड जी और यहां आपके बीच के ही हमारे बड़े जुझारू बड़े प्रभावी मंत्री विजली मंत्री चोदर रंजीर सिंगी चोटाला हरियाना सरकार के मेरे साथी मंत्री यहां उपसे सबी सांसद गण विधाय गण, पायटी के पदाधीकारी गण, उपस्थित मेरे पायटी के आत्मिय कारकरता बुंद्वों, और हर्याना की अये अमरे सिर्षा लोकसवा की प्यारी जनता, पत्रकार चायकार मित्रों. माने ग्रह मंत्री जी का, मैं हर्याना की 2.70 लाख लोगों की और से सिर्षा की धर्ती पर स्वागत करता है। यहां यह गुरुद्वराओं की धर्ती है, यह मंदिरों की धर्ती है, यह बड़े-बड़े ऐसे हमारे सत्संगों की यह धर्ती है। हर्याना कोहीं नहीं बलके देश के लोगों के भी आस्ता के यहां बहुत बड़े केंद्र है। आजने ग्रहमंत्री जी, आज की इस रैली में इतना बड़ा यह समू जन समू आपके श्वागत के लिए आया है। सुबह से इंतजार कर रहा है कि हम अपने प्रिया ग्रहमंत्री जी को सुनेंगे। और मैं तो यह कहूंगा कि सुबह के नहीं, हर्याना की जनता तो उस दिन से आपका इंतजार कर रही है, जिस दिन गुहना में हमने रहली रखी थी, लेकिन मौसम खराब और के कारण से आपका आना संबब नहीं हो पाया था। इंतजार करते रहे, आज वो इंतजार आके समाब्थ हुआ है, मैं हर्याना की जनता की और से इस इंतजार के लिए आपकी बेताबिस इंतजार करने में आज जो सुख का अनुभाव कर रहे हैं, मैं आपका बहुत बहुत अभारी हूँ। हर्याना में जब जब आप आए, आपने हर्याना के गौरव को बढ़ाया है। मुझे याद है, जब खेलो इंडिया के करकर में आप आये थे, आपने यहां के खेलाडियों के जजबात, उनकी भावना को देखते उनका होंसला बढ़ाया था। आपने कहा था, कहर्याना के खेलाडी धाकड है. और नकील वहां कहा, बलके जब आप पुलिस में, पुलिस के जवानों के लिए एक समारों में आये थे, राश्पती मैड़ल, जो आपने वो पुलिस का चिन प्रदान किया था, उस समय आपने हमारी उस पुलिस के जवानों प्लीस के जवान धाकड है, किसान धाकड धाकड है, हर्यान अपने धाकड लोगों की और ये भूमी है, ये हर्याना की धाकड भूमी। जहां देश में नौ वर्ष से पधार मंत्री जी के नेत्रतों में बहुत बड़ा एक बदलाव आया है एक ऐसा ये योग जिसमें गरीबों के भले के लिए बहुत सी योजनाये बनाई गई हर प्रांत में लोगों को आगे बढ़ने का मौका मिला देश का जनता की एकता की भा देश की अखंड़ता की बात ये की है और साथ ही विश्व में भारत वर्ष का स्थान कितना ऊंचा हो इसमें भी बहुत बड़ा बदलाव आया है आज विश्व के अंदर भारत वर्ष का नाम हुआ है कि भारत जैसे दुनिया का विश्व गुरू पहले कहलाता था बहुत निकट वर्ष में दुनिया फिर से फिर से भारत को विश्व गुरू कहेगा जहां भारत वर्ष में एक और नौ वर्ष की उपलब्दिया हैं हम हर्यान सरकार के नाते भी केंदर की इन सब योजनाओं में कदम से कदम मिलाकर कंदे से कंदा मिलाकर हम लोग ये आगे बढ़ करने के लिए यहां की जनता को बहुत राहत दी है मोदीजी ने कहा था ना खाऊंगा ना खाने दूगा हमने उस कदम पर चलते हुए हर्याना में ये चीज़ें भुला दी हैं कि कोई भी ब्रस्ताचार के नाते आगे बढ़ेगा निश्व रूप से उसको कहीं और रास्ता देखाएंगे हम ब्रस्ताचार समाफ करने के लिए हमने काम किया है जहां तक गरीबों के उठान की बात है हमने भी अंत्योदे की भावनाओं से बहुत योजनाओं बनाई ही हैं हमने परिवार पैचान पत्र लागू करके और हर गरीब आदमी को सरकार की और सुसके घर में योजनाओं का लाग दिया है कोई उसकी समस्या होती है उसकी घर में जाकर के हल करने के बात हमने कही है हम उसके फोन पर कोई ना कोई योजना का फोन उसको हर परिवार को चला जाता है यहां तक के हमने तो ऐसे हर गरीब परिवार के आदमी के जरम दिन पर शायद वो मनान जो देश की सरकार के साथ बारदवश की सरकार के साथ हर्याना सरकार कदम से कदम मिलाके चल रही है मैं आगे भी आपको इश्वास दिलाता हूँ कि जैसे पिछली बार हमने दस के दस कमल यां खिलाए थे निश्य दूप से इस वार भी हर्याना में दस के दस कमल खिला करके और भाते इंदा पार्टी अपना फर्द कुरा करेगी और हम आगे बढ़ेंगे केंदर में फिर से अगली बार एक मजबूत सरकार तीसरी बार ये बनेंगी ऐसा विश्वास दिलाते हुए मैं आपका अपना बहुत बहुत आभार पर करता हूँ हर्याना के जनता की ओर से बहुत भुत धन्यवाद बहुत आभार